कभी कभी सब्ज़ी खाने का बिल्कुल मन नहीं करता है तो इस सब्ज़ी को ट्राई करके आप ज़रूर देखिएगा। ये है राजस्थानी dahi pyaz ki sabji. तो इसके लिए सबसे पहले मैंने एक बड़ा चम्मच तेल डाल दिया पैन में, उसमें मैंने डाल दिया ज़रा सा हींग, थोड़ा सा ज़ीरा डाल दिया और साथ ही साथ काला सरसों डाल दिया। उसके बाद मैंने कड़ी पत्ते भी डाल दिए थोड़े से और इनको अच्छे से मैं एक मिनट तक भून लूँगी। भुनने के बाद इसमें मैंने एक कम तीखी वाली मिर्ची डाल दी है। ये जो लंबी वाले कैप्सिकम होते हैं ना, वो ही मैंने इसे डाला है जिससे पकौड़े बनते हैं। और इसको भी एक से दो मिनट तक अच्छे से चला लूँगी। चलाने के बाद इसमें मैं दो बड़े साइज़ के प्याज को मैंने स्लाइस करके काट लिया था, उनको मैं इसमें डाल दूँगी और इसको भी अच्छे से एक से दो मिनट तक भून लूँगी। और बहुत ज़्यादा हमको नहीं भुनना है और साथ साथ इसीलिए मैंने इसमें सूखे मसाले डाल दिए, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी और ज़रा सा ज़ीरा डाल दिया और प्याज अच्छे से भुन जाए इसके लिए मैंने नमक डाल दिया। अब इसको मैं फटाफट एक दो मिनट तक चला लूँगी और एकदम प्याज को हमको गलाना नहीं है, कच्चा कच्चा ही रखना है। और दही डालने से पहले अब हम गैस का फ्लेम को कम कर लेंगे, या तो आप ऑफ़ कर लीजिएगा, उसके बाद ही इसमें दही डालिएगा, नहीं तो दही फटाफट फट जाता है। और इसको और थोड़ा घना करने के लिए आप इसमें सत्तू का, सत्तू जो पाउडर होता है ना, उसका भी आप दो चम्मच डाल सकते हैं। तो मैंने भी बाद में इसमें डाला था, तो इस, ये थोड़ा सा और थिक हो जाता है। अगर आप पतला ही खाना चाहते हैं तो ऐसे ही रख सकते हैं। और लास्ट में धनिया देना बिल्कुल मत भूलिएगा। और बस हमारा दही और प्याज की सब्ज़ी बिल्कुल रेडी था। इसको रोटी के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए या पूड़ी के साथ खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। आप भी इसको अपने घर में ज़रूर बनाइएगा। आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने घर में बनाने के बाद अपना अनुभव मेरे कमेंट बॉक्स में मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा।